Hello everyone, welcome back to my channel. वैसे तो पालक की सब्ज़ी आपने कई बार बनाए होंगे और खाए भी होंगे, तो चलिए आज बनाते कुछ नए तरीके से एकदम चटपटा पालक की सब्ज़ी बनाएंगे जो आप लोगों को सबको पसंद आएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये देखिए, सबसे पहले हमें पालक लेना है, छांट लेना है, क्योंकि कई बार क्या होता है घास या गंदगी आपको मिल जाएगा पालक में। तो अच्छे से छांटने के बाद आपको धो लेना है दो बार। और ये देखिए बारीक बारीक काट लेना है, जितना बारीक आपसे हो पाए उतना बारीक आपको काटना है। ये देखिए पालक काट लिया है। अब हमें एक बर्तन में रख लेना है और एक चौथाई चम्मच नमक देके हमें ये देखिए मिक्स करना है। मैंने यहाँ पर 200 ग्राम पालक लिया है। ये देखिए अब मिक्स करने के बाद हम 15 मिनट के लिए रख देंगे रेस्ट होने के लिए। सात आठ लहसुन की कलियाँ लिया है मोटे वाले। अगर आपके पास पतले वाले हैं तो आप लगभग 20 के आसपास यूज़ कीजिए, क्योंकि इस वाली रेसिपी में हमें लहसुन की ज़रूरत ज़्यादा पड़ेगा। और एक टुकड़ा अदरक को ये देखिए छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लिया है और दो हरी मिर्च लिया है। आप ज़्यादा भी यूज़ कर सकते हैं मिर्ची, अगर ज़्यादा स्पाइसी चाहिए, या आप काली मिर्च भी ले सकते हैं। अब हमें दरदरा पीसना है, क्रश कर लेना है। ये देखिए पेस्ट नहीं बनाएंगे, ना हम पानी देंगे। एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर देंगे पालक में और बाकी रख देंगे, जब हम ग्रेवी बनाएंगे मसाला तब यूज़ करेंगे। और तीन चम्मच बेसन दे देंगे, बड़े चम्मच में लिया है। एक चौथाई चम्मच लिया है अजवाइन, एक चौथाई चम्मच आमचूर पाउडर, एक चौथाई चम्मच गरम मसाला और एक चौथाई चम्मच लिया है मैंने सोडा, जो बेकिंग सोडा होता है वो दिया है। दो बड़े चम्मच में प्याज लिया है, प्याज को बारीक बारीक काटना है और अच्छे से मिक्स कर लेना है। ये देखिए बहुत ही अच्छे से पेस्ट बन गया है। अब हमें हाथों के सहारे ये देखिए इस तरह से गोल गोल एक बॉल बना लेंगे। तो चलिए अब हम फ्राई कर लेते हैं। कढ़ाई को सबसे पहले गरम कर लेंगे अच्छे से, उसके बाद हम कुकिंग ऑयल ऐड कर देंगे। मैं सरसों के तेल से ही फ्राई करूँगी, आपको कोई सा भी तेल पसंद है आप यूज़ कर सकते हैं। अब तेल को अच्छे से गर्म करेंगे और गैस धीमी कर देंगे। एक चौथाई चम्मच हमें हींग दे देना है। फिर सेकंड के बाद हमें ये देखिए गोल गोल करके कोफ्ते बना के दे देना है अच्छे से। जब हम हींग देंगे बहुत ही अच्छा सा खुशबू आएगा जो आप कोफ्ते फ्राई करेंगे।
और याद रखें, जब आपको कोफ्ते बनाना है इस तरह से बॉल, तो याद रखें पालक में पानी बिल्कुल भी ना हो। अगर आपको लगे कि नहीं बन पा रहा है गोल गोल इस तरह से आटा की तरह टाइट नहीं है, तो आप एक दो चम्मच बेसन और ऐड कर सकते हैं। ये देखिए फ्राई हो गया है। अब मैं सारा तेल को निकालते हुए उठा लूँगी कोफ्ते को। और याद रखें, जब आप जब आप फ्राई करेंगे कोफ्ते को तो अच्छे से लाल करारा फ्राई होना चाहिए। तो सारे कोफ्ते मैंने दो बार में फ्राई किया है, टोटल चौदह बना है, फोर्टीन। तो मैंने शुरू शुरू में सात सात करके दिया है। ये देखिए सारे कोफ्ते मेरे फ्राई हो चुके हैं। अब हम तेल उठा लेंगे, क्योंकि बहुत ज़्यादा तेल है, हमें नहीं चाहिए। तो हम इस तेल को एक कटोरी में डाल लेंगे और ये देखिए इतना सा ही तेल लेना है हमें। गैस को धीमी रखेंगे और दो तेज पत्ता दे देंगे। खड़े गरम मसाला दिया है, चार पाँच लौंग, काली मिर्च, दो टुकड़ा दालचीनी, दो इलायची छोटी वाली लिया है। अगर आपको बड़ी इलायची पसंद है आप वो भी ऐड कर सकते हैं। एक चौथाई चम्मच हींग, एक चौथाई चम्मच जीरा दिया है। फ्यू सेकंड फ्राई करने के बाद यहाँ पर मैंने दिया है मीडियम साइज दो प्याज को काट रखा है, बारीक बारीक दे दिया है। अब हमें प्याज को 50% अच्छे से फ्राई कर लेना है। ये देखिए प्याज अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। अब हम लहसुन, अदरक, हरी मिर्च का जो मसाला बनाया था वो ऐड कर देंगे। तीन से चार मिनट तक और फ्राई करेंगे, क्योंकि दरदरा पीस रखा है मसाला, तो हमें अच्छे से प्याज के साथ ही भूनना है। ये देखिए, क्योंकि जितना मसाला को हम पकाएंगे उतना ही अच्छे ग्रेवी बनेगा हमारा। तो इसीलिए प्याज, लहसुन, अदरक, हरी मिर्च को अच्छे से हमें फ्राई करना है। ये देखिए फ्राई हो गए हैं। अब मैंने लिया है दो छोटे-छोटे टमाटर, पीस रखा है, दे दिया है। मिक्सी जार में हमें प्यूरी बना के ही देना है। अगर आपको काट के देना है तो याद रखें बहुत ही बारीक बारीक काटना है, क्योंकि हमें बहुत ही अच्छा सा एक ग्रेवी बनाना है, थिक ग्रेवी। तो इसीलिए हमें प्यूरी बना के ही देना है टमाटर। अब दे देंगे हम एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर, आधी छोटी चम्मच किचन किंग मसाला, आधी छोटी चम्मच गरम मसाला। अच्छे से हम मिक्स कर देंगे और दो से तीन मिनट तक धीमी आंच पे और पकाएंगे। स्वाद अनुसार नमक दे देंगे और अच्छे से मिक्स करते हुए दो से तीन मिनट तक धीमी आंच पे और पकाएंगे। ये देखिए हो गया है मसाला बहुत ही अच्छे से। अब पानी ऐड कर देंगे। तो मैंने यहाँ पर बड़े गिलास में एक गिलास पानी दिया है। अब ग्रेवी को अच्छे से उबालने के लिए छोड़ देंगे हाई फ्लेम गैस पे।
ये देखिए, ग्रेवी बहुत ही अच्छे से उबाल आ गई है। अब जो हमने कोफ्ते फ्राई किए हैं, सारे दे देंगे। धीमी गैस पे छोड़ देंगे ढक्कन लगा के करीब तीन से चार मिनट तक कि अच्छे से बॉईल आ जाए कोफ्ते के अंदर और जो मसाला है, ग्रेवी है, अच्छे से कोफ्ते के अंदर अब्जॉर्ब हो। ये देखिए, बन गया है पालक के कोफ्ते। अब मैं दे दूँगी एक चम्मच घी। अच्छे से मिक्स कर देंगे और दे देंगे कटे हुए धनिया। बहुत ही टेस्टी बनाया, लाजवाब बना है सब्जी। आप घर पे ज़रूर ट्राई कीजिए। और जो कोफ्ते बने हैं ना, इतने सॉफ्ट बने हैं, मुलायम कोफ्ते, जो कि आप लोगों को बहुत पसंद आएगा। Thank you so much for watching my video. ये रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक, शेयर, कमेंट ज़रूर कीजिएगा। साथ।